ये देखिए यहाँ पर मैंने 28 फंदे लिए हैं, 24 फंदे 8 के मल्टीपल्स लिए हैं, प्लस 2 फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं और 2 फंदे स्टिच के होंगे। और बेस देने के लिए 2 रो उल्टे उल्टे फंदों के साथ निकाल ली है। तो चलिए बनाते हैं। ये इसकी फर्स्ट रो है और राइट साइड है। एस स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। दो फंदे उल्टे, 1 2, 6 फंदे सीधे, 1 2 3 4 5 6। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बनाए, 6 फंदे सीधे, 2 4 6। ये हमारे 8 फंदों का पैटर्न है। काउंट करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। दो फंदे उल्टे, 1 2, 6 फंदे सीधे, 1 2 3 4 5 6। फिर से दो फंदे उल्टे, 1 2, 6 फंदे सीधे, 1 2 3 4 5 6। ये देखिए यहाँ पर हमने 3 पैटर्न कंप्लीट किए हैं और लास्ट में 3 फंदे हैं। दो फंदे उल्टे, 1 2, ऐसे सीधा बना लेंगे। फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है। सेकंड रो है रॉन्ग साइड। इस रो में जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बनाएंगे। दो फंदे सीधे, 1 2, 6 फंदे उल्टे, 1 2 3 4 5 6। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे सीधे बनाए, 6 फंदे उल्टे, 2 4 6। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे। दो फंदे सीधे, 1 2, 6 फंदे उल्टे, 1 2 3 4 5 6। दो फंदे सीधे, 1 2, 6 फंदे उल्टे, 1 2 3 4 5 6। लास्ट में दो फंदे सीधे, 1 2, एस स्टिच उल्टा बना लेंगे। सेकंड रो कंप्लीट हो गई है। थर्ड रो है राइट साइड।
एज it is slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, दो बार जाई डालेंगे, वन टू, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बनाए, एक फंदा सीधा, दो फंदों का एक फंदा बनाया, दो बार जाई डाली, वन टू, दो फंदों का एक फंदा बनाया, एक फंदा सीधा। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, दो बार जाई डालेंगे, वन टू, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, फिर से दो फंदे उल्टे, वन टू, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, दो बार जाई डालेंगे, वन टू, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, लास्ट में दो फंदे उल्टे, वन टू, ऐसे सीधा बना लेंगे। थर्ड रो कंप्लीट हो गई है। फोर्थ रो रॉन्ग साइड, जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बनाएंगे। ऐसे स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू। अब दो जाली हैं, इसके हम दो उल्टे फंदे बनाएंगे। तो देखिए इस तरह से लेकर अंदर की साइड से एक फंदा उल्टा, वन, फिर से अंदर की साइड से एक फंदा उल्टा, टू, दो फंदे उल्टे, वन टू। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे सीधे बनाए, दो फंदे उल्टे, टू फोर सिक्स। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो जाली से दो उल्टे फंदे बनाएंगे। तो देखिए ऐसे घुमाकर अंदर की साइड से उल्टा फंदा बनाएंगे, वन, फिर से अंदर की साइड से उल्टा फंदा बनाएंगे, टू, दो फंदे फिर से उल्टे, वन टू, फिर से दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो जाली से दो उल्टे फंदे बनाएंगे, वन टू, फिर से दो फंदे उल्टे, वन टू, लास्ट में दो फंदे सीधे, वन टू, एज स्टिच उल्टा बना लेंगे। फोर्थ रो कंप्लीट हो गई है। फिफ्थ रो है राइट साइड।
एज स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बनाए, दो फंदों का एक फंदा, जाई डाली, दो फंदे सीधे, वन टू, जाई डाली, दो फंदों का एक फंदा बनाया, फिर से दो फंदे उल्टे, वन टू, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर से दो फंदे उल्टे, वन टू, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, लास्ट में दो फंदे उल्टे, वन टू, ऐसे सीधा बना लेंगे। फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई है, सिक्स रो है रॉन्ग साइड। जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बनाएंगे, जाली वाले फंदे उल्टे बना लेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, सिक्स फंदे उल्टे, one two three four five six. ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे सीधे, सिक्स फंदे उल्टे बनाए, टू फोर सिक्स, फिर से दो फंदे सीधे, वन टू, सिक्स फंदे उल्टे, one two three four five six, दो फंदे सीधे, वन टू, सिक्स फंदे उल्टे, one two three four five six, last में दो फंदे सीधे, वन टू, एस स्टिच उल्टा बना लेंगे। ये देखिए सिक्स रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए कैसे करेंगे। First row right side, as it slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, सिक्स फंदे सीधे, one two three four five six. ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, सिक्स फंदे सीधे, one two three four five six, दो फंदे उल्टे, वन टू, सिक्स फंदे सीधे, One two three four five six, last में दो फंदे उल्टे, वन टू स्टिच सीधा बना लेंगे। अब देखिए फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रो से स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही बार बार इसकी वन टू सिक्स रो रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर ये देखिए इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं ऐसी और नई नई वीडियो के साथ। Till then bye bye friend.